Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपको स्क्रैच से जो एक ये वेबसाइट है, डेमो वेबसाइट है हमारी, इसके ऊपर मैं आपको स्क्रैच से गूगल टैगिंग करना सिखाऊंगा। हम एक बार ये पहले कर चुके हैं, बट मैं आपको दोबारा ही बता रहा हूँ। सो, जो हमने टैगिंग सीखी थी, जो हमने ट्रैकिंग सीखी थी, वो दो तरीके थे बेसिकली करने के। तरीका नंबर वन था थ्रू google analytics, ठीक है जी। तरीका नंबर वन था थ्रू google analytics, और तरीका नंबर टू था, ये था तरीका नंबर वन और यह है तरीका नंबर टू। तरीका number two is through Google ads, ठीक है। तो सबसे पहले हम करते हैं फ्रॉम तरीका number one, that is through google analytics. तो अगर मैं कर रहा हूं थ्रू google analytics, तो मैं जो google analytics है इसका इंस्टॉलेशन करूंगा थ्रू Google Tag Manager, ठीक है। तो सबसे पहले हम अपनी वेबसाइट पे Google Tag Manager इंस्टॉल करेंगे। ये है हमारा task number one, Google Tag Manager install करना। तो चलिए सबसे पहले हम Google Tag Manager इंस्टॉल करते हैं। तो यहाँ पे सिंपल मैंने Google पे सर्च किया है Google Tag Manager. मैं Google Tag Manager को क्लिक करता हूं, ये आ गया हमारा Google Tag Manager. अब मैं बनाऊंगा नया अकाउंट, ठीक है। यहाँ पे क्रिएट अकाउंट है तो इसको क्रिएट करते हैं और इसका हम नाम लिख देते हैं सॉफ्ट बी टू और कंट्री है इंडिया। कंटेनर सेटअप लिख दो soft B two dot com आपके वेबसाइट का नाम। हम ये कर रहे हैं वेबसाइट के ऊपर, तो हम लेंगे यहाँ पे वेब और इस सॉरी वेब लिया और इसको किया हमने क्रिएट और इसको करो एक्सेप्ट और इसको करो यस, ठीक है। अब इसको क्लोज कर दो। अब वापस जाओ अपने डैशबोर्ड में, ये रहा डैशबोर्ड, और यहाँ पे एक प्लगइन इंस्टॉल कर लो। सिंपल सा काम है, प्लगइन पे जाओ, ऐड न्यू। एक और तरीका है जो आप एलिमेंट हेडर में जाके, sorry not on header, editor में जाके कोड पेस्ट कर देते हो, कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ Google Tag Manager, आ गया Google Tag Manager ये वाला, इसको करो इंस्टॉल।
इंस्टॉल हो गया, इसको करो एक्टिवेट। एक्टिवेट हो गया, ये देखो यही होगा। इधर जाओ सेटिंग्स के अंदर और ये आपसे टैग मैनेजर आईडी पूछ रहा है, आ जाओ यहाँ पे, ये रहा टैग मैनेजर आईडी, इसको यहाँ से कॉपी कर लो, वापस आओ यहाँ पे कर दो पेस्ट और ये ले लो कोडलेस इंजेक्शन और इसे कर दो सेव चेंजेस। ठीक है, सेव कर दिया। आ जाओ यहाँ पे, इसको कर दो सबमिट और यहाँ से कर दो पब्लिश और इसे कर दो कंटिन्यू। वापस आ जाओ वर्क स्पेस पे, ये रही मेरी वेबसाइट, यहाँ से मैंने चेंजेस सेव कर दिए थे। अपनी वेबसाइट पे आते हैं और इसको रिफ्रेश करते हैं। अब चेक करते हैं कि ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। वो कैसे करोगे, तो यहाँ से करो प्रीव्यू। प्रीव्यू किया जी और अपनी वेबसाइट पे आओ और इसको रिफ्रेश करो। अब नीचे देखो एक विंडो आ जाएगी, अभी नीचे ये आ गई विंडो, देखो क्या है ये जीटीएम कोड 97W एंड में है ना, 97W एकदम सही चल रहा है। ठीक है, तो यहाँ से कर दो लीव प्रीव्यू मोड और इसे कर दो okay, leave preview mode and then okay. बहुत ही सिंपल हो गया। वापस वेबसाइट पे आओ और इसको करो रिफ्रेश। अब हमने गूगल टैग मैनेजर लगा दिया। ठीक है, अगला स्टेप क्या है, अगला स्टेप है google analytics लगाना। वो एकदम धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप मैं बता रहा हूँ ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। अगला स्टेप है google analytics. यहाँ पे मैंने सर्च किया है google analytics और मैं google analytics पे सबसे पहले बनाता हूँ एक अकाउंट। ठीक है, google analytics पे मैं बनाता हूँ एक अकाउंट। तो मैं गया google analytics पे, यहाँ एक अकाउंट ऑलरेडी बना है तो मैं यहाँ पे जाता हूँ एडमिन के ऊपर और एक करता हूँ क्रिएट अकाउंट और इसका मैं नाम दे देता हूँ सॉफ्ट बी टू और ये सारे रहने देते हैं और इसे करते हैं नेक्स्ट। वेब लेना है, वेब सेलेक्ट कर लेते हैं, करते हैं नेक्स्ट और यहाँ पे लिख दो सॉफ्ट बी टू और देन यहाँ साइट पूछ रहा है तो यहाँ पे ले लो, ये रही मेरी website soft B two dot com, है ना। तो यहाँ पे आओ सिंपल और लिख दो soft B two dot com और कैटेगरी ये मेरा है इंटरनेट से रिलेटेड, इंटरनेट एंड टेलीकॉम ले लेते हैं और ये ले लेते हैं इंडिया और इसे कर देते हैं क्रिएट और फिर यहाँ पे ले लो इंडिया, इसे करो एक्सेप्ट, एक्सेप्ट। अब एक ये ट्रैकिंग कोड आ रहा है, इस ट्रैकिंग कोड को कर लो यहाँ से कॉपी, ठीक है। वापस आओ टैग मैनेजर पे, ऐड अ न्यू टैग और यहाँ पे लिखो google analytics, आगे लिख दो ऑल पेजेस, टैग कॉन्फ़िगरेशन आपको ये लेना है google analytics यूनिवर्सल analytics और यहाँ जो आ रहा है ऑप्शन आपके पास सेलेक्ट सेटिंग वेरिएबल, इसे क्लिक करो और इसे करो न्यू वेरिएबल और ट्रैकिंग कोड अपना यहाँ पे कर दो पेस्ट, पेस्ट कर दो और नाम इसका लिख दो जी ए, ठीक है। ट्रैकिंग कोड पेस्ट कर दिया, इसको कर दो सेव और आओ ट्रिगरिंग पे और यहाँ पे लो ऑल पेजेस, हमें ये ऑल पेजेस पे चाहिए तो ये ले लेते हैं ऑल पेजेस और इसे कर देते हैं सेव। बहुत ही आसान, सेव कर दिया और इसे कर दो submit, publish, continue. Perfect. Workspace पे जाओ, हो गया ये, कोई टेंशन नहीं है। अब हम चेक करेंगे कि सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो ये रही मेरी वेबसाइट, इसको जाके एक बार रिफ्रेश करते हैं, वापस आते हैं टैग मैनेजर पे और करते हैं प्रीव्यू। प्रीव्यू किया, वेबसाइट पे जाते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं, देखो आ गया google analytics फायर हो रहा है, एकदम परफेक्ट, कोई टेंशन नहीं है, एकदम सही काम कर रहा है। ठीक है, वापस आओ, इसे करो लीव प्रीव्यू मोड और इसे कर दो ओके, ओके करो, वापस आओ और इसे रिफ्रेश कर दो। ये ओके हो गया, वापस आओ और इसको रिफ्रेश कर दो। परफेक्ट, दो काम हो गए। पहला क्या था, Google Tag Manager, दूसरा google analytics। तीसरा काम क्या करना है, Google analytics plus Google Ads का इंटीग्रेशन। वापस आओ google analytics पे, थोड़ा सा नीचे आओ और देखो एक ऑप्शन आ रहा है डेटा कलेक्शन, इसमें आओ। पहले तो डेटा कलेक्शन में आके रीमार्केटिंग को क्या करो, ऑन, रीमार्केटिंग को यहां से कर दो ऑन और यहां से कर दो सेव। ठीक है, पहला काम हो गया। अब नीचे आओ, देखो आपको दिखेगा Google ads linking, Google ads linking दिख रहा है, इसे क्लिक करो और ये रहा आपका एड अकाउंट, ये रहा मेरा एड अकाउंट। अगर मैं इधर जाऊं तो देखो क्या लिखा है 2368 और ये भी है 2368। तो यहां से इसको मैंने किया सेलेक्ट, इसको किया कंटिन्यू और इसका यहाँ पे नाम लिख देते हैं Google, sorry Google analytics account, और ये ऑल वेबसाइट डेटा है, इसको कर दो ऑन और ये एडवांस सेटिंग्स है, इसे क्लिक करो और ये अनेबल कर देना है। ठीक है, अनेबल ऑटो टैगिंग और ये कर दो लिंक और ये कर दो यहां से डन। अब यहां से वापस चले जाओ, इसको रिफ्रेश कर लो। परफेक्ट। अब हम क्या कर चुके हैं, अब हम अपना google analytics और Google Ads लिंक कर चुके हैं। वो चेक भी कैसे कर सकते हो, वापस अपने Google Ads में आओ, टूल्स एंड सेटिंग्स में आओ और लिंक्ड अकाउंट्स है, लिंक्ड अकाउंट्स में चले जाओ और ये है google analytics, इसे क्लिक करो डिटेल्स और ये देखो आ रहा है सॉफ्ट बी टू, ये लिंक्ड है, अनलिंक भी कर सकता हूँ, अनलिंक मुझे करना नहीं। ठीक है, तो यहां तक एकदम परफेक्ट, हमारी लिंकिंग हो चुकी है। अब हम रीमार्केटिंग एड रन कर सकते हैं। अब जो भी हम ऑडियंस बनाएंगे google analytics में वो अपने आप चली जाएगी Google एड्स अकाउंट के अंदर। ठीक है, मैं आपको करके दिखा देता हूँ, एक ऑडियंस बना देता हूँ। सपोज मैं यहाँ से वापस गया, मैं गया एडमिन पे और यहाँ पे देखो ऑप्शन है ऑडियंसेस का, ऑडियंस डेफिनेशन पे गया और मैं गया ऑडियंसेस पे और इसे सिंपल यहाँ नेक्स्ट स्टेप कर दो। ये बाय डिफॉल्ट जो ले रहा है ये पहली ऑडियंस यही बनाता है। और यहाँ पे मैंने लिया google analytics, सॉरी इसको एक बार हटाओ, एड डेस्टिनेशन, हाँ यही था Google Ads, इसको ले लो और इसको कर दो अनेबल, इसे क्लोज करो और एक बार दोबारा ट्राई करो, हो गया इस पर, है ना। अब देखो, अब सपोज मैं ऑडियंस किस चीज की बनाना चाहता हूं, जो भी लोग से soft b two dot com slash thanks, suppose जो भी लोग, नहीं है तो एरर पेज है, मैं अपने डैशबोर्ड में जाता हूं, एक बार पेजेस पे जाता हूं, ऑल पेजेस पे जाता हूं और ये थैंक यू पेज है मेरा, इसको ओपन करता हूं और ये है मेरा थैंक यू पेज। सपोज मैं इसकी ऑडियंस बनाना चाहता हूं, जो भी लोग इस पेज पे आ रहे हैं उसकी ऑडियंस बनाना चाहता हूं, राइट। तो मैं वापस वहीं हूं, एक बार इसको क्लोज करता हूं, आपको दोबारा से दिखा देता हूं। एडमिन पे आया, प्रॉपर्टी पे आए, ऑडियंसेस पे आए, न्यू ऑडियंस किया और यहां से किया क्रिएट न्यू, यहां पे किया कंडीशन, सॉरी क्लिक करते हैं दोबारा, यहां पे किया कंडीशन, यहां पे गए कंडीशन के अंदर ऐड कंटेंट है, यहां पे सर्च करो पेज, नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करो, यारा पेज, पेज लो, इसको कर दो एग्जैक्टली मैचेस और यहाँ पे पेस्ट कर दो, खाली ये लास्ट वाला सेक्शन, ये वाला, ठीक है। पेस्ट किया, कहाँ गया पेस्ट, अप्लाई, मेंबरशिप ड्यूरेशन कर दो 540 दिन और यहाँ पे लिख दो विजिटेड थैंक यू पेज, यहाँ से कर दो नेक्स्ट स्टेप, एड डेस्टिनेशन, ये ले लिया मैंने, पब्लिश, कुछ बार बार एरर आ जा, एरर आ जा रहा है, कोई नहीं, बट ये सक्सेस हो चुका है, आप देख सकते हो मैसेज। अब वापस आओ, टूल्स पे जाओ, ऑडियंस मैनेजर पे जाओ, देखो आ गया यहाँ पे audience visited thank you page. अब इस ऑडियंस को मैं आराम से रीमार्केटिंग दिखा सकता हूँ, बहुत ही आसान, राइट। तो ये हमने ऑडियंस बनाना सीख लिए। अगला काम कन्वर्जन ट्रैकिंग। हम ये ट्रैक करना चाहते हैं कि कितने लोग कन्वर्ट हुए, ठीक है। तो अगेन एक सेम एग्जांपल लेते हैं। सपोज मैं ये, ये मेरा कन्वर्जन है, जितने लोग मेरे थैंक यू पेज पे आए, ठीक है। तो google analytics के थ्रू अगर आप कन्वर्जन ट्रैक करना चाहते हो तो आपको क्या बनाना पड़ता है, आपको बनाना पड़ता है गोल, राइट। स्टेप वन क्या है, आपको बनाना है गोल इन google analytics. दूसरा क्या है, इस गोल को इंपोर्ट करना है इन Google Ads. बहुत ही काम सिंपल, पहले गोल बनाओ और उस गोल को देन इंपोर्ट करो, बिल्कुल इजी। तो कैसे गोल बनाओगे, वापस जाओगे एडमिन में और इधर आएगा व्यू, व्यू में है गोल, इधर जाओ गोल पे, यहां से करो न्यू गोल और यहां पे ले लो कस्टम, यहां से कर दो कंटिन्यू, यहां पे नेम दे दो, leads दे देते हैं इसका नाम, है ना, ये ऐसे ही छोड़ दो और यहां पे ले लो डेस्टिनेशन, ठीक है, और देन कर दो कंटिन्यू इक्वल्स टू ये ले लो और यहां पे कर दो सीधे सेव। अब देखो ये गोल बन गया, बन गया गोल। वापस आओ Google Ads पे। अब ये गोल हमें क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप क्या था, इस गोल को करना है इंपोर्ट। तो वापस आए टूल्स एंड सेटिंग्स पे गए, हम गए इधर कन्वर्जन पे, प्लस कन्वर्जन, यहाँ पे ऑप्शन है देखो इंपोर्ट, तो हमने किया इंपोर्ट। यहाँ पे लेना है देखो google analytics पहला ऑप्शन, देन किया कंटिन्यू और ये leads आ रहा है, इसे किया सेलेक्ट, इसे किया इंपोर्ट, इसे किया डन। अभी दिख रहा है देखो google analytics कन्वर्जन के अंदर, राइट। तो बहुत इजी तरीके से ये स्टेप बाय स्टेप सारा काम हो गया, राइट। तो हमने क्या किया, हमने पहले Google Tag Manager बनाया, देन analytics बनाया, दोनों को इंटीग्रेट किया, देन हमने ऑडियंस बनाई और देन हमने गोल, गोल हमने इंपोर्ट किया, ठीक है। तो आज के लेसन में बस पहला तरीका ही सीखते हैं दोबारा, कल के लेसन में हम दूसरा तरीका भी सीखेंगे। तो अगर इस वाले तरीके में कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें बता सकते हो, ठीक है। Thank you so much for watching this lesson.